दोस्तों, हाल ही में मैंने Terror Tuesday Extreme नामक Thai horror anthology series देखा है, जिसमें कुल मिलाकर आठ एपिसोड्स हैं। इन आठों एपिसोड्स में अलग अलग कहानियां बताई गई हैं और मैं इन आठ एपिसोड्स को दो वीडियोस के माध्यम से कवर करूंगा। यानी आज वाली वीडियो में हम पहले तीन एपिसोड्स की कहानी को जानेंगे और अगली वीडियो ठीक एक दिन बाद आ जाएगी, जहां मैं बचे हुए पांच एपिसोड्स की कहानी भी आप तक लेकर आ जाऊंगा। अब रेटिंग्स की बात की जाए तो IMDb पे इस सीरीज को मिले हैं 5.3 स्टार्स आउट ऑफ 10 और रॉटन टोमेटोज पे इस सीरीज की रेटिंग्स अवेलेबल नहीं है। वैसे मैं ये क्लियर कर दूं कि यहाँ हर एक एपिसोड की अपनी रेटिंग्स अलग से भी अवेलेबल है, क्योंकि हर एक एपिसोड की कहानी अलग है। So now with that said, let's roll the intro. तो पहले एपिसोड का नाम है आर लिटिल सिस्टर और यहाँ हमें एक डिस्क्लेमर देखने को मिलता है जहां लिखा होता है कि इस सीरीज की आठों कहानियां Terror Tuesday पे शेयर की गई स्टोरीज पे आधारित है। अब क्या ये स्टोरी सच्ची है और Terror Tuesday क्या है, ये सब हम आठवें एपिसोड के एंड में यानी अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे। फिलहाल पहले एपिसोड में हम एक कार देखते हैं जिसका एक्सीडेंट हो रखा था। पलटी हुई कार के अंदर तीन लेडीज थी, जहां आई नाम की लड़की ड्राइविंग सीट पे इंजर्ड थी, देन आई की मां बैक सीट पे काफी इंजर्ड थी और आई की छोटी बहन एली इंजर्ड हालत में कार से निकल के वॉक करने लग गई थी। लेकिन अचानक से एक ट्रक एली को ठोकर मार देता है, जिससे एली की वहीं पे मौत हो जाती है। यानी कि इस एक्सीडेंट में आई और उसकी मां शायद बच गई, लेकिन एली मारी गई। अब इस एक्सीडेंट के कारण आई को गहरा सदमा लगता है, इतना कि वो अपने नॉर्मल लाइफ में काफी परेशान रहने लग गई थी। हम उसे डॉक्टर या फिर we can say psychiatrist से भी मिलते देखते हैं, जहां डॉक्टर क्लियरली कहते हैं कि आई को पीटीएसडी है और उसे मेडिसिन वक्त पे लेना ही होगा। आई को हमेशा नाइटमेयर्स आते हैं, लेकिन यहाँ आई से ज्यादा खराब हालत उसकी माँ की थी। आई की माँ अब भी ऐसे ही बिहेव करती थी मानो एली जिंदा है, लाइक एली के लिए खाना बनाना, उससे हवा में बात करने लगना वगैरह वगैरह। हद तो तब हो जाती है जब आई की मॉम एक दिन किसी शमन को घर पे बुला लेती है जो कि इन्हें एक डॉल देता है। शमन के हिसाब से इस डॉल के अंदर एली की आत्मा है और अब एली इस डॉल के फॉर्म में इनके साथ रहेगी। शमन यहाँ तीन रूल्स बताता है। पहला रूल ये कि इन्हें इस डॉल को रोज तीन बार खाना खिलाना है, जिसमें मेन कोर्स एंड डेजर्ट दोनों होना चाहिए। देन सेकंड रूल कि हर दिन मिडनाइट।
से पहले डॉल को उसके बॉक्स में रख देना है। एंड थर्ड रूल कि इस डॉल को घर के एक सर्टेन बाउंड्री से बाहर लेकर कभी नहीं जाना है। यहाँ शमन एक रेड थ्रेड को घर के आसपास बांध देता है जो कि सपोजिटली एक बाउंड्री थी और इससे ही बाहर डॉल को नहीं ले जाना है, क्योंकि अगर डॉल इस बाउंड्री को क्रॉस करी तो एली की स्पिरिट का लिंक डॉल से वीक होने लगेगा। Now of course माँ इस डॉल को पाके बहुत ज्यादा खुश थी, लेकिन आई को यह सब सही नहीं लग रहा था। आई फोन पे अपने एक फ्रेंड से बात करते हुए उसे बताती है कि कैसे उसकी माँ डॉल वगैरह ले आई है and she is not mentally well. In fact यहाँ आई कन्फेस करती है कि उस एक्सीडेंट के लिए कहीं ना कहीं वो खुद को ही ब्लेम करती है। क्यों? क्योंकि उस रात कार आई ही चला रही थी। आई का फ्रेंड उसे सांत्वना देता है, कहता है कि तुम खुद को ब्लेम मत करो, और यह भी कहता है कि हर इंसान का ट्रॉमा के साथ डील करने का अपना अपना तरीका होता है। खैर आगे चीजें अजीब होने लग गई थी क्योंकि आई की माँ एली वाली डॉल से एकदम ऑब्सेस्ड ही हो गई थी, इतना कि वो आई को डांट देती अगर आई डॉल को इग्नोर करती। देन वो डॉल के साथ बैठ के टीवी देखती जहां टीवी पे कुछ नहीं चल रहा होता। आई को भी ऐसा लगता है मानो ये डॉल मूव हुई है, और ऐसे में एक रात आई डॉल को उसके बॉक्स से निकालती है। सरप्राइजिंगली डॉल को निकालते आई को एली अपने सामने दिखती है जो कि आई को ही ब्लेम करती है फॉर द एक्सीडेंट. इनके कॉन्वर्सेशन से हम समझ पाते हैं कि आई और एली के पिता इनकी फैमिली को छोड़ दिए थे क्योंकि उन्हें किसी दूसरी औरत से प्यार हो गया था, और एली यहाँ आई को इनके डैड से ही कंपेयर करने लगती है, सेइंग कि तुम कितनी सेल्फिश हो। बाय द वे ये टाइम भी रात के 12 बजे का था, यानी डॉल से रिलेटेड एक रूल को तो ब्रेक कर दिया गया है। यहाँ एली अजीब तरह से चिल्लाने लगती है कि तभी आई की नींद खुल जाती है, डिपिक्टिंग कि ये सब शायद आई की नाइटमेयर्स थी। खैर मॉर्निंग उठने के बाद आई नोटिस करती है कि इनका पैरट जिब जिब कहीं दिख नहीं रहा था। आई ये भी नोटिस करती है कि उसकी माँ मेडिसिन वगैरह डस्टबिन में फेंक दी थी, यानी कि वो दवा तक लेने को तैयार नहीं थी, बस खाना बना रही थी एली के लिए। उनकी मानसिक हालत इतनी बिगड़ गई थी कि वो आई से ये तक कहने लगी थी कि तुम मेरे और एली से दूर रहो। ऐसे में आई एली वाली डॉल को लेके घर से बाहर ले जाती है, लेकिन इससे पहले आई डॉल को बाउंड्री के पार फेंकती, उसकी माँ आके आई से डॉल छीनने लगती है। इस छीना झपटी में डॉल की ड्रेस फट जाती है और यहाँ हम डॉल के बॉडी पे कुछ रिचुअल वाले मार्क्स देखते हैं। इन द एंड माँ इस डॉल को वापस घर के अंदर ले जाती है। अब इस सब घटना से परेशान होकर आई अपने फ्रेंड के घर जाने की सोचती है, लेकिन उसकी माँ यहाँ आई को कुछ तो स्मेल करवा के उसे बेहोश कर देती है। जब आई को होश आता है तो वो खुद को एक चेयर से बंधा पाती है और उसके सामने एली वाली डॉल बैठी थी एंड ऑफ कोर्स उसकी माँ जो कि खाना सर्व कर रही थी। खाने में आज जिब जिब का सूप बना था। जी हाँ दोस्तों, आई की माँ अपने पेट पैरट जिब जिब को मार के उसका सूप बना दी थी। इतना ही नहीं, माँ अजीब बातें कहती है, लाइक हम सब यूनाइट हो जाएंगे और एली इसका तरीका मुझे बताई है। बेसिकली तरीका ये था कि आई की माँ खुद को भी और आई को भी इंसेक्टिसाइड पिलाने वाली थी, जो कि ऑफ कोर्स ह्यूमन के लिए जहरीला है। माँ खुद तो इसे पी ही लेती है और जबरदस्ती आई को भी इंसेक्टिसाइड पिलाने लगती है ताकि सब एली से मिल जाए, मतलब सब मारे जाए। लेकिन आई इस पॉइंट तक अपना बंधन खोल चुकी थी और वो अपनी माँ पे अटैक करके बचती है।
आई की माँ चाकू से आई पे अटैक करती है, लेकिन आई इन अटैक से बचते हुए पलटवार करती है। ऑल्दो चाकू वाले हमले को वो अपने हाथ से ही रोकी थी, जिस कारण आई के हाथ बुरी तरह जख्मी हो गए थे। नाउ तभी हम यहाँ एक मॉन्स्टर को देखते हैं जो कि आई का गला दबा के उसे मारने लगता है। ये मॉन्स्टर एली वाले डॉल का ही शायद असली रूप था और we can say a monster's depiction, और इस पॉइंट पे आई का बचना नामुमकिन था। लेकिन तभी एकदम से आई की माँ चाकू से इस मॉन्स्टर पे हमला करती है, जिससे आई बच जाती है और हम व्यूअर्स वापस मॉन्स्टर की जगह डॉल को ही देखते हैं। समहाउ I की माँ को अब समझ आने लग गया था कि ये डॉल सही नहीं है और वो आई को इसे रेड थ्रेड वाली बाउंड्री से बाहर ले जाने कहती है। आई किसी तरह गिरते पड़ते इस डॉल को बाउंड्री से बाहर पहुंचा देती है और इस पॉइंट पे आई नोटिस करती है कि उसके हाथ पे किसी तरह के चोट के निशान नहीं थे। Now this was weird, क्योंकि उसका हाथ तो चाकू वाले अटैक से बुरी तरह कट हो गया था ना। हद तो तब हो जाती है जब आई अपने दूसरे तरफ एक और डॉल देखती है। जी हाँ, ये डॉल उसकी माँ जैसी ड्रेस पहनी हुई थी। बेसिकली शॉट में आई बीच में थी और उसके दोनों तरफ एक एक डॉल थी। एक डॉल तो ऑफकोर्स एली की और दूसरी डॉल उसकी माँ की। यहाँ से सीन चेंज होकर आई के साइकियाट्रिक सेशन पे फोकस करता है, जहां डॉक्टर फिर से आई को समझा रहे होते हैं कि उसे पीटीएसडी है, यानी post traumatic stress disorder. PTSD के कारण आई चीजें इमेजिन करती है। इनफैक्ट I अपनी दवा वगैरह भी नहीं खा रही थी। इस पॉइंट पे होता है एक बड़ा रिवील, जहां हम जान पाते हैं कि उस रात एक्सीडेंट में आई की मां भी मारी गई थी। जी हाँ दोस्तों, आई ये सब कुछ बस इमेजिन कर रही थी। इनफैक्ट डस्टबिन में वो अपना दवा फेंकती थी। Then शमन को भी आई ही बुलवाई थी, जहां वो दो डॉल्स बनवाई थी, एक अपनी बहन एली की और एक अपनी मां की। पूरे एपिसोड में जो कुछ भी हुआ वो आई का इमेजिनेशन था, इंक्लूडिंग ए फ्रेंड जिससे आई बात कर रही थी। मतलब आई को किसी फ्रेंड का कॉल नहीं आया था, वो खुद ही अपने आप से अपनी फ्रेंड बन के बातें कर रही थी। यहां से सीन वापस उस शॉट पे आता है जब आई दोनों डॉल्स के बीच लेटी थी और उसे रियलाइज होता है कि वो कितनी ज्यादा मेंटली सिक है। यहाँ बारिश होती है और आई रोना शुरू करती है। इसी पॉइंट पे फर्स्ट एपिसोड खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, इस एपिसोड की कहानी बिल्कुल सिंपल है, जहां हमें ट्रॉमा के बारे में बताया गया है। एक एक्सीडेंट में आई अपनी पूरी फैमिली को खो देती है, जिसके बाद वो काफी ट्रॉमेटाइज थी। आई अकेली थी और उसे सपोर्ट करने वाला कोई नहीं था, जबकि ट्रॉमेटिक सिचुएशन में कोई तो एक इंसान आपके साथ होना ही चाहिए। यही वजह है कि डॉक्टर की मदद मिलने के बावजूद आई अकेले में दवा वगैरह नहीं खा रही थी, जिसके कारण उसका इमेजिनेशन वगैरह बढ़ता जा रहा था, यानी कि उसके बीमारी के सिम्टम्स बढ़ते जा रहे थे। इतना कि वो शमन्स बुलवा के अपनी बहन और माँ की डॉल्स ले आती है। Then अपने मन में चीजें इमेजिन करने लगती है, सोचती है कि उसकी माँ और उसकी बहन एक साथ हो गई है, और वो चीजों को इस तरह से इमेजिन कर रही थी कि जो भी मेंटली सिक वाली हरकतें थी वो सोचते थे कि ये वो नहीं बल्कि उसकी माँ कर रही है, जबकि रियलिटी में आई की माँ तो जिंदा ही नहीं थी। एपिसोड के एंड में आई को इस बात की रियलाइजेशन हो जाती है और यहां से आई के पास दो रास्ता है। या तो वो अपने ट्रॉमा से डील करने के लिए वापस से अपने इमेजिनरी मेक बिलीव वर्ल्ड में चली जाएगी, जहां से उसका बुरा ही होगा, अच्छा तो नहीं हो सकता, या फिर वो इससे बाहर आने की कोशिश करेगी और इसके लिए उसे मेडिकेशन लेना होगा, डॉक्टर से मिलना होगा, लोगों से मिलना होगा और अकेले तो नहीं रहना होगा। तो यहाँ आप मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपका इस बारे में क्या ओपिनियन है और जब तक आप कमेंट कर रहे हैं मैं ले चलता हूं आपको सेकंड एपिसोड की तरफ जिसका नाम है वेडिंग ड्रेस। तो एपिसोड की शुरुआत में हम एक बहुत ही दुबली पतली लड़की को देखते हैं जो कि वेडिंग ड्रेस बना रही होती है और एकदम से सुइंग मशीन का नीडल उसकी उंगली में चुभ जाता है। यहाँ सीन चेंज होकर एक कपल पे आता है जहां लड़की का नाम है मिल्क और लड़के का नाम है बैंक। बैंक फूड डिलीवरी का काम करता है और मिल्क नोंगनच वेडिंग शॉप में काम करने आई थी जहां वो शॉप संभालेगी एंड वेडिंग ड्रेसेस बनाएगी। मिल्क का एम था कि वो इतना अच्छा काम सीख जाए कि वो अपनी वेडिंग ड्रेस खुद बनाए, लेकिन बैंक को यहाँ शादी वगैरह करने में कोई इंटरेस्ट था ही नहीं। खैर आगे शॉप की ओनर नक मिल्क को पूरा शॉप दिखाती है जहां कई फ्लोर्स थे, लाइक स्टोर रूम का एक अलग फ्लोर था, फोटोशूट का एक अलग फ्लोर था। इनफैक्ट हम समझ पाते हैं कि मिल्क यहीं पे टॉप फ्लोर पे रहेगी और पूरा शॉप संभालेगी। अब यहाँ नक मिल्क को फर्स्ट डे पे ही उसे अकेला छोड़ देती है क्योंकि नक को वेकेशन पे एक वीक के लिए जाना था। यानी देखा जाए तो मिल्क को अकेले ही पूरा दुकान संभालना पड़ेगा पहले दिन से ही। अब इस पॉइंट पे हमें बिल्डिंग पे रखी एक वाटर टैंक की शॉट दिखाई जाती है जिसके ऊपर किसी तरह की रिलीजियस स्टिकर थी जो कि हवा में उड़ जाती है। अब उस रात मिल्क फोन पे अपनी मॉम से बात कर रही होती है जब उसके आसपास कुछ असाधारण गतिविधियां होती हैं। इनफैक्ट हम व्यूअर्स क्लियरली एक इविल स्पिरिट को मिल्क के आसपास देख पाते हैं। नाउ मिल्क और उसकी मॉम की बातों से हम समझ पाते हैं कि मिल्क की मां जल्द ही उसकी शादी करवा देना चाहती थी। इनफैक्ट वो मिल्क के चॉइस बैंक से खुश नहीं थी क्योंकि बैंक अच्छा नहीं कमाता है और अगर वो कमाएगा नहीं तो शादी के वक्त दहेज कैसे देगा। जी हाँ, थाई कल्चर में कई जगह लड़के पे करते हैं शादी के टाइम लड़की के फैमिली को। अब यहाँ से सीन शिफ्ट होकर अगले दिन का आता है जब एक कस्टमर शॉप में वेडिंग ड्रेस ट्राई करने आती है। कस्टमर को एक भी ड्रेस पसंद नहीं आ रही थी और ऐसे में मिल्क ऊपर स्टोर रूम में कोई और ड्रेस देखने जाती है। वहां एकदम से एक ड्रेस अपने आप मिल्क के सामने आती है और मिल्क को यह ड्रेस काफी पसंद आता है। इनफैक्ट जब मिल्क ये ड्रेस कस्टमर को दिखाती है तो कस्टमर भी इस ड्रेस को कुछ ज्यादा ही पसंद कर लेती है। बस यहाँ प्रॉब्लम यह थी कि कस्टमर के लिए ड्रेस बहुत ही ज्यादा टाइट था और ड्रेस को कस्टमर को ट्राई करवाते वक्त ड्रेस का जिपर भी टूट जाता है। ऐसे में कस्टमर कहती है कि उसे तो यही ड्रेस चाहिए फॉर हर वेडिंग और एक हफ्ते में ही चाहिए तो इसके साइज को बड़ा कर दो एक हफ्ते के अंदर। मिल्क कहती है कि एक हफ्ता टाइम बहुत कम है क्योंकि ड्रेस में बहुत इंट्रिकेट डिजाइन है जिन्हें ऑल्टर करना मुश्किल है, मतलब बड़ा किया जाएगा, डिजाइन वापस से करना होगा, काफी मुश्किल होगा। लेकिन कस्टमर को तो यही ड्रेस चाहिए थी, वो भी एक हफ्ते के अंदर ही। और इस पॉइंट पे मिल्क एकदम से कस्टमर को कह देती है कि तुम ही थोड़ा वजन कम क्यों नहीं कर लेती मोटी सुअर। ये सुन के कस्टमर बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाती है और वो मिल्क को फ्रेम में रख के एक वीडियो शूट कर लेती है सेइंग कि कैसे नोंगनुच वेडिंग्स बेकार शॉप है और यहाँ की एम्प्लॉय मिल्क बेकार है और भद्दे तरीके से बात करती है अपने कस्टमर से वगैरह वगैरह। कस्टमर धमकाती है कि वो ये वीडियो सोशल मीडिया पे पोस्ट कर देगी और इस बात से मिल्क काफी डर जाती है क्योंकि ऑफ कोर्स वो अपना जॉब खो सकती है और इसीलिए मिल्क अग्री कर जाती है कि वो किसी तरह इस ड्रेस को एक हफ्ते के अंदर कंप्लीट कर देगी और डिस्काउंट भी देगी कस्टमर को। तो मिल्क इस ड्रेस पे काम करना शुरू करती है और उस रात मिल्क को अपने कमरे में बैंक दिखता है, वो भी अपने अंडीज में। Now this was weird क्योंकि शॉप क्लोज्ड था तो बैंक अंदर कैसे आया। बैंक यहाँ मिल्क से कहता है कि वही तो शॉप ओपन करके उस अंदर बुलाई। इनफैक्ट मिल्क एक वेडिंग ड्रेस में थी, देन वो बैंक को सेड्यूस करी और दोनों फिजिकल भी हुए। मिल्क को ये सब याद ही नहीं था, लेकिन वो इस बात पे ध्यान ना देते हुए अपनी और बैंक के शादी की बात करने लग जाती है। नाउ शादी की बात सुनते बैंक भड़क जाता है क्योंकि उसके हिसाब से शादी में खर्चा करना बेकार है और ये दहेज वगैरह सब पॉइंटलेस है। यहाँ मिल्क कहती है कि एक ड्रीमी वेडिंग उसका और उसके माँ बाप का सपना है, लेकिन बैंक इसमें इंटरेस्टेड नहीं था। बैंक गुस्से में कहता है कि तुम्हारे माँ बाप तुम्हें पैसों के लिए बेच रहे हैं, ये वो फलाना ढिमकाना, एंड then वो यहाँ से निकल लेता है। अब इसके बाद सीन शिफ्ट होता है जहां मिल्क ड्रेस बनाते बनाते ही सो गई थी और आंख खुलने पे मिल्क अपने सामने वजन घटाने वाले पिल्स देखती है। दिस वाज वेरी वियर्ड क्योंकि मिल्क ऑलरेडी दुबली पतली थी तो वो अपना वजन और कम क्यों करना चाहेगी। आगे मिल्क के साथ कुछ असाधारण गतिविधियां भी होती हैं। इनफैक्ट एक बार तो मिल्क उल्टी करती है जहां उसके मुंह के अंदर से बाल का गुच्छा निकलता है। मिल्क यहाँ दिन रात ड्रेस बनाती है और वो पतला होने वाली पिल कंज्यूम करती रहती है। आलम यह था कि मिल्क अब बहुत ज्यादा दुबली पतली हो गई थी। इनफैक्ट उसके हेयर्स भी व्हाइट होने लग गए थे। वो इन्हीं व्हाइट हेयर्स को एज थ्रेड्स भी यूज करने लगी थी फॉर कंप्लीटिंग द ड्रेस. खैर एक हफ्ते पूरे होते और कस्टमर वापस आती है और मिल्क कस्टमर को फिटिंग रूम में ड्रेस ट्राई करवाने ले जाती है। Now to customer surprise, Milk इस ड्रेस को और छोटा कर दी थी। जी हाँ दोस्तों, ड्रेस को बड़ा करना था कस्टमर को फिट करने के लिए, लेकिन ये तो अब और भी फिट नहीं हो रही थी। ड्रेस को लिटरली छोटा किया गया था और मिल्क को समझ नहीं आ रहा था कि ये कैसे हुआ। तभी ट्रायल के वक्त एकदम से जिपर अपने आप लग जाता है और ये कस्टमर को इतना टाइट होता है कि वो चोक ही करने लग जाती है। यहाँ मिल्क को कस्टमर की जगह एक अजीब घोस्ट दिखती है जिससे वो बेहोश हो जाती है और जब मिल्क को होश आता है तो कस्टमर ऑलरेडी ड्रेस यहीं छोड़ के जा चुकी थी। इनफैक्ट कस्टमर गुस्से में वो वाली वीडियो सोशल मीडिया पे पोस्ट कर दी थी जो कि काफी वायरल जा रही थी और इससे शॉप का नाम बदनाम हो रहा था। ऐसे में मिल्क को ओनर नक का कॉल आता है जो कि उससे मिलने शॉप पे आने वाली थी। यहाँ मिल्क कहती है कि वो कस्टमर को किसी पीट नामक लेडी की ड्रेस दे रही थी और पीट का नाम सुनते ओनर वाज शॉक्ड। ओनर तुरंत पूछती है कि तुम्हें पीट के बारे में कैसे पता, और वो तुरंत मिल्क से मिलने शॉप की तरफ आने लगती है। नाउ इस पॉइंट पे हमें उस दिन का सीन दिखाया जाता है जब बैंक मिल्क से झगड़ा करके जाने लगा था। उस दिन मिल्क काइंड ऑफ पजेस हो गई थी एंड देन वो बैंक को रोक के उसे चाकू से कई बार स्टैब करके मार डाली थी एंड देन वो बैंक के लाश को यहीं एक कपबोर्ड में रख ली थी। नाउ प्रेजेंट टाइम में मिल्क काफी घबरा रही थी और उसे कपबोर्ड के अंदर बैंक की लाश दिखती है। खैर इस पॉइंट पे नक भी शॉप पे आ जाती है और यहाँ वो एक घोस्ट को उसी वेडिंग ड्रेस में देखती है।
नक इस घोस्ट को देख के तुरंत पहचान जाती है कि ये पीट की घोस्ट है। अब इस पॉइंट पे कहानी फ्लैशबैक में जाती है, जहां हम जान पाते हैं कि पीट इसी शॉप में नक के साथ काम करती थी और दोनों मिलकर वेडिंग ड्रेसेस बनाते थे। पीट मोटी थी और उसे भी पतला होना था ताकि वो अपने ड्रीम वेडिंग ड्रेस में फिट हो सके। पीट को नक से पता चलता है कि लड़कियां आजकल ऑपरेशन करवा के भी पतली हो सकती है और ऐसे में पीट अपना ऑपरेशन करवाती है जिससे एक ही बार में वो एकदम से पतली हो गई थी। लेकिन इसके बाद से ही पीट मानो मेंटली डिस्टर्ब हो गई, क्योंकि अब उसे किसी तरह पतला ही रहना था। वो खाना नहीं खाती, हमेशा अपना वजन नापती रहती, देन पतला करने वाले पिल्स लेने लग गई थी और इससे पीट कुछ ज्यादा ही पतली होने लग गई। पीट के हेयर्स व्हाइट होने लग गए थे और पीट दिन रात अपने लिए अपनी परफेक्ट वेडिंग ड्रेस बनाने में लगी रहती थी। पीट इतनी डिल्यूजनल हो गई थी कि वो कस्टमर्स के ड्रेसेस को भी बड़ा करने से मना करने लगी, सेइंग कि कस्टमर्स को ही वेट लूज करनी चाहिए। इसी बात पे एक रात नक और पीट के बीच बहस हो गई और खींचातानी में पीट की वेडिंग ड्रेस फट गई। इस पे पीट इतना गुस्सा हुई कि वो नक को मारने की कोशिश करी और बचाव में नक पीट को एक सिजर से स्टैब करके मार डाली। इस मौत को छुपाने के लिए नक पीट की लाश को ऊपर वाले वाटर टैंक में डाल दी थी और यही वजह है दोस्तों कि हमें एक बार वाटर टैंक का शॉट दिखाया गया था, जहां रिलीजियस साइन के हटते ही शायद पीट की आत्मा वापस आ गई। खैर कमिंग टू प्रेजेंट, पीट की स्पिरिट नक को सिजर से मार देती है एंड देन वो फोटोशूट रूम में ड्रेस पहन के शादी करने जाती है। कैसे? वेल, बैंक की लाश तो पड़ी है ना, तो हाँ, उसको ड्रेसअप करके ग्रूम बनाया गया था और मिल्क, जो कि ऑफकोर्स पीट द्वारा पजेस थी, वो ग्रूम को किस करती है। तभी एकदम से मिल्क अपने होश में आती है और उसे रियलाइज होता है कि ये सब क्या कांड हो गया है उसके हाथों। एंड देन हम पीट का हंसता हुआ घोस्टली फेस भी देखते हैं। यहीं पे सेकंड एपिसोड खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, इस एपिसोड की कहानी भी सिंपल थी, जहां पीट के पतला हो जाने के ऑब्सेशन को दर्शाया गया है। वो वेडिंग ड्रेस और परफेक्ट बॉडी को लेके इतनी ऑब्सेस थी कि मरने के बाद भी वो स्पिरिट फॉर्म में मिल्क को पजेस करके उसके थ्रू अपनी ड्रीम्स पूरी करी। इससे मिल्क की जिंदगी बर्बाद हुई और मिल्क ही इसलिए पजेस करी गई क्योंकि मिल्क की ड्रीम भी थोड़ी बहुत पीट जैसी ही थी। वो अलग बात है कि मिल्क पहले से ही पतली थी, लेकिन जो ड्रीम था एक वेडिंग ड्रेस में होने का, शादी करने का, वो सेम था। एंड देन रिलीजियस स्टिकर भी तो हट गया था ना, जिससे शायद पीट की आत्मा वापस आई। ओवरऑल इस एपिसोड में हमें यही बताया गया है कि आजकल लोग पतला होने को लेके इतने पागल होने लग गए हैं कि वो कई बार अनहेल्दी प्रैक्टिस फॉलो करने लगते हैं। देखो, ओवरवेट होना कोई अच्छी बात नहीं है, हर किसी को हेल्दी होना चाहिए, लेकिन हेल्दी होने का एक तरीका है। ये पिल्स खा के पतला होना या ऑपरेशन करवा लेना या फिर एकदम अनरियलिस्टिक डाइट फॉलो करना, ये सब कहीं ना कहीं गलत है। इससे लोगों के हेल्थ पे असर पड़ता है और लोग कई बार ये सब एक्सट्रीम मेजर्स लेते हैं अपने वेडिंग डे पे परफेक्ट दिखने के लिए। इनफैक्ट वेडिंग में शो ऑफ के लिए लोग पैसे उड़ाते हैं, which again is not good financially. तो यही बात ये एपिसोड हमें बताना चाहती है। एंड यहाँ मैं अपनी कोई पर्सनल ओपिनियन नहीं दे रहा, जो एपिसोड में बताया गया है वही चीज मैं आपको बता रहा हूँ। सो अगेन इस पे आप अपनी ओपिनियन कमेंट्स में जरूर बताइएगा। तब तक मैं थर्ड एपिसोड की तरफ बढ़ता हूँ जिसका नाम है ode to my family. तो एपिसोड के शुरुआत में हम एक फैमिली को देखते हैं जिसमें चार लोग हैं। पिता हाई रैंकिंग पुलिस ऑफिसर है जो कि हाल में ही एक कसिनो ब्राइबरी केस में पकड़े गए थे। देन माँ एविएशन सेक्टर में काम करती है। बेटे का नाम चाविन है जिसे मैं पूरे एपिसोड में विन कह के बुलाऊंगा। तो हाँ, विन घर पे टीनेज ड्रग्स पार्टी कर रहा था और वो भी पुलिस द्वारा पकड़ा गया। एंड बेटी का नाम है लिंडा। अब क्योंकि विन की ड्रग्स पार्टी न्यूज में आ गई थी और विन के पिता ऐसे ही कसिनो ब्राइबरी केस में बदनाम थे, तो जनता के आक्रोश से बचने के लिए इस फैमिली को कुछ दिन के लिए शहर छोड़ के एक सेक्लूडेड घर में जाना पड़ता है। कोई भी इस घर में आके खुश नहीं था क्योंकि ये घर काफी पुराना सा था, लेकिन सिचुएशन ही ऐसी थी कि इन्हें आना पड़ता है। बाय द वे, यहाँ पिता का नाम हमें बताया नहीं गया है और माँ का नाम सिरन है, बट क्योंकि कंफ्यूजन हो सकती है, मैं पिता बोलूं फिर सिरन बोलूं, इसलिए मैं माँ को माँ और पिता को पिता कह के ही बुलाऊंगा थ्रू आउट दिस वीडियो। और बच्चों का नाम तो हमें पता ही है, which is Vin and Linda. खैर, विन डिस्कवर करता है कि घर में एक लॉक्ड कमरा है जिसपे रिलीजियस तलिस्मन लगा हुआ है जो कि काइंड ऑफ एक सील है। विन इस कमरे से काफी फैसिनेटेड था। इनफैक्ट उसे लगता है कि वो उस डोर के उस पार कुछ तो देख पा रहा है। हम व्यूअर्स तो तीन फीट भी देख पाते हैं और इसलिए विन छेड़छाड़ शुरू कर देता है इस द्वार के साथ, जिसके कारण ये तलिस्मन सील फट जाता है। इसके ठीक बाद हम एक लेडी घोस्ट को विन के पास देख पाते हैं और विन किसी तरह के ट्रांस में चला गया था। एन वक्त पे विन की बहन लिंडा यहाँ आती है, जिसके पुकारने पे विन अपने होश में आता है। खैर, आगे के सीन्स में हम इस फैमिली के डायनामिक्स को थोड़ा समझ पाते हैं एंड इट वाज क्लियर कि इस परिवार के लोग एक दूसरे से काफी डिटैच्ड हैं। इनफैक्ट एक दूसरे को पसंद नहीं करते। लाइक पिता अपने ही दुनिया में रहते हैं और उन्हें ना तो अपनी बीवी ना अपने बच्चों से कोई मतलब है। इनफैक्ट माँ को भी अपने बच्चों की ज्यादा परवाह नहीं है, वो कुक वगैरह भी नहीं करती। वहीं लिंडा काफी सेल्फिश है और विन अपने पिता को बिल्कुल पसंद नहीं करता वगैरह वगैरह। तो एक रात डिनर के टाइम फैमिली को ऊपर से कुछ आवाज सुनाई देती है और इन्हें लगता है कि ये आवाज उसी लॉक्ड कमरे से आ रही है, इसलिए ये लोग उस लॉक्ड रूम का ताला तोड़ देते हैं जहां अंदर सिर्फ फर्नीचर्स वगैरह थे। एनीवेज, आगे हम जान पाते हैं कि फादर मदर की रिलेशनशिप भी ठीक नहीं है, जहां माँ चाहती है कि उनके बेटे विन को माँ के पेरेंट्स के घर भेज दिया जाए जहां वो नाना जी की तरह पायलट बने, लेकिन पिता ऐसा नहीं चाहते। And the part of the problem is कि पिता बहुत ईगोइस्टिक है और कहीं ना कहीं माँ की फैमिली रिच है, जिससे उन्हें थोड़ा इंफीरियर फील तो होता है। इनफैक्ट एक सीक्रेट यहाँ ये है कि विन शायद पिता का बेटा भी नहीं है। खैर, उस रात माँ अपने लिए वाइन ओपन कर रही होती है जब उन्हें पता लगता है कि कोई तो उनके पीछे है, लेकिन देखने पे वहां कोई नहीं था। वहीं दूसरी तरफ विन और लिंडा नूडल्स खा रहे होते हैं, जिनके कॉन्वर्सेशन से हम कुछ बातें समझ पाते हैं। पहली बात यह है कि विन हमेशा अकेला फील करता है, इवन if घर में टोटल चार मेंबर्स हैं। इनफैक्ट विन नहीं चाहता कि घर के लोग कहीं भी जाए, मतलब सब साथ में ही रहें। देन विन जानबूझकर ड्रग्स पार्टी रखा था घर में ताकि उसके डैड पकड़े जाएं। क्यों? क्योंकि ऑफकोर्स विन अपने पिता को पसंद नहीं करता और उसके पिता घुसखोरी के पैसे भी तो घर पे ही रखे थे ना, जो कि ड्रग बस्ट में पकड़े गए। विन क्लियरली कहता है कि उसके पिता उससे प्यार नहीं करते और ऐसा इसीलिए क्योंकि विन उनका बायोलॉजिकल बेटा नहीं है। जी हाँ दोस्तों, इन्हीं रीजंस के कारण विन जानबूझकर अपने पिता को फंसवाया, लेकिन इसके कारण लिंडा भी सजा झेल रही है जो कि कुछ ही दिन में फॉरेन जाने वाली थी। एंड हर प्लान वाज कि वो अब्रॉड जाने के बाद कभी वापस ही नहीं आएगी। Now विन शायद ये भी जानता था and this was one of the reasons कि विन ये सब कांड किया, ताकि लिंडा भी फॉरेन नहीं जा सके। मतलब लिंडा से कोई दुश्मनी नहीं है, लेकिन वो चाहता है कि घर के सभी लोग साथ रहें। अब खाते वक्त विन के हाथों थोड़ी सी नूडल्स नीचे गिर जाती है और इससे पहले विन इसे साफ करता हम एक घोस्टली फिगर को देखते हैं जो कि इस गिरे हुए नूडल्स को खा लेती है। अब भले विन या लिंडा इस घोस्टली फिगर को नहीं देख पाते, बट they were surprised क्योंकि जमीन पे गिरा नूडल्स अपने आप गायब कैसे हो गया। इसके ठीक बाद विन उस डोर वाले तलिस्मन को सेलो टेप से चिपका देता है, ये सोचते हुए कि इससे शायद तलिस्मन वापस सील हो जाए। खैर अगले दिन माँ एकदम बदल गई थी, जहां वो कुछ ज्यादा ही स्माइल कर रही थी। देन बच्चों के लिए प्रॉपर ब्रेकफास्ट भी बनाने लग गई थी जो कि वो आज तक नहीं करी। देन वो जमीन पे गिरा हुआ नूडल्स उठा के भी खा लेती हैं एंड दिस वाज इम्पॉसिबल क्योंकि रियल माँ ये काम कभी नहीं करती। यहाँ विन और लिंडा को माँ पे शक होने लगता है और ऐसे में विन लिंडा का फोन लेके इस जगह के बारे में ऑनलाइन सर्च करता है। वो पाता है कि डोर वाला जो तलिस्मन था वो घोस्ट्स वगैरह को बांध के रखने में काम आता है, लेकिन इनसे तलिस्मन फट गया था। मोरओवर इस घर में चार लोग वाली एक फैमिली मारी गई थी, जहां कोई तो इनके सुकियाकी पॉट यानी फूड में जहर मिला दिया था। नाउ सरप्राइजिंगली आज विन और लिंडा की माँ भी सुकियाकी ही बनाने वाली थी एंड दिस क्लियरली मेंट कि माँ पोजेस्ड है। खैर उस रात सुकियाकी पॉट बनता है और खाते टाइम माँ का दिमाग पूरी तरह फ्लिप होता है। वो एकदम चिल्लाने लगती है और पूरे फैमिली के राज बिखेरने लग जाती है। फॉर एग्जाम्पल माँ कहती है कि वो इतनी ज्यादा पढ़ाई लिखाई इसलिए नहीं करी कि वो एक होम मेकर बन सके और सबको खाना खिला सके। देन पिता तो चीट भी करता है दूसरी औरत से। इनफैक्ट माँ भी चीट करी थी, तभी तो विन पिता का बेटा नहीं है। नाउ लिंडा बड़ी बहन है, स्टिल वो बहुत ही ज्यादा सेल्फिश है जिसे सिर्फ खुद से मतलब है। लिंडा इतनी सेल्फिश है कि वो अपने भाई से भी नफरत करती है क्योंकि उसे भाई के साथ जायदाद बांटना होगा। माँ कहती है कि वो अपने मायके के पैसे से लिंडा को अब्रॉड भेज सकती थी, लेकिन पिता इतने इगोइस्टिक हैं कि वो ऐसा होने नहीं दिए। मतलब माँ के मायके से हेल्प नहीं लेंगे कुछ भी हो जाए। ये सब कह के माँ एकदम से प्रोटीन कट करने लगती है और इसी दौरान वो लिटरली अपना हाथ काट लेती हैं। देन वो चाकू से पिता पे हमला करती हैं, लेकिन पिता भी माँ पे पलटवार करते हैं। फिर लिंडा की सपोर्ट से पिता माँ को ओवरपावर करते हैं एंड फाइनली उन्हें मार ही देते हैं। अब माँ के मरते पिता काइंड ऑफ पोजेस्ड हो जाते हैं और वो लिंडा पे हमला कर देते हैं। विन भाग के अपने पिता की गन लाता है और उन पे तान देता है। तब तक जख्मी लिंडा पिता को किसी तरह गिराती है और उनके सर पे हमला करके उन्हें मार देती है। अब पिता के मरते लिंडा पोजेस हो जाती है और वो विन के पीछे आती है। विन खुद को एक कमरे में बंद कर लेता है और जब लिंडा दरवाजा पीटती है तो विन गोली चला देता है, जिससे लिंडा भी मारी जाती है। एट दिस पॉइंट परिवार के तीनों मारे गए लोग ज़ॉम्बी की तरह वापस उठ खड़े होते हैं और वो विन को घेर लेते हैं। विन भाग के खुद को उस तलिस्मन वाले कमरे में बंद कर लेता है और यहाँ से सीन एकदम शिफ्ट होता है। तो ये नया सीन एक इमेजिनरी सा काइंड ऑफ सीन था जहां विन अपने परिवार के साथ डाइनिंग टेबल पे खाना खा रहा है और खाना खाते ही सभी मारे जाते हैं क्योंकि खाने में जहर था। अब यहाँ विन नहीं मरता, बस उसे खून की उल्टी होती है विच डिपिक्ट्स कि वही खाने में शायद जहर मिलाया था। नाउ कमिंग टू रियलिटी, जहां विन फंसा हुआ है उस तलिस्मन वाले कमरे के अंदर, तो हाँ यहाँ वो अपने मृत परिवार को सोफा पे देखता है और वो खुद को भी देखता है जो कि कैमरे में फैमिली की फोटो लेता है। ये सेम वही पोज में पिक थी जो फैमिली पिक हमने एपिसोड में पहले देख रखा है। और यहाँ जो विन फोटो लिया था वो मुंह से खून निकलने वाला विन था। दोनों विन अलग हैं, कैसे वो मैं बताऊंगा। Now this suggest कि कैसे विन अकेला था और वो चाहता था कि उसे कोई छोड़ के ना जाए, इसलिए वो परिवार को मार के कमरे में रख दिया है ताकि ये लोग कभी उससे अलग ना हो। यहाँ विन खुद को ही देखता है, kind of like his another version जो कि फैमिली को इस रूम में बंद करता है, देन तलिस्मन वाली सील लगाता है एंड फाइनली खुद को ही शूट कर लेता है। अब I know आप थोड़ा कंफ्यूज हो रहे होंगे कि कौन विन किसको देख रहा है, बट डोंट वरी, मैं इसे तुरंत ही क्लियर कर दूंगा। अब यहां से सीन इस एपिसोड के उस टाइम पे फोकस करता है जब विन पहली बार डोर तलिस्मन को तोड़ा या फाड़ा था और वो काइंड ऑफ ट्रांस में चला गया था। विन डोर के उस पार देखने की कोशिश में था एंड एज व्यूअर्स हम डोर के उस पार विन की ही मृत फैमिली को देख पाते हैं, यानी वो तीन पैर दिखे थे ना वैसा ही कुछ, और यही तीन लोग खड़े थे, यानी विन की ही फैमिली, यानी उसकी माँ बाप और उसकी बहन। यहीं पे थर्ड एपिसोड भी खत्म हो जाती है। तो इस एपिसोड की कहानी भी काफी सिंपल है एक्सेप्ट द एंड, जहां चीजें थोड़ी सी कंफ्यूजिंग हो गई, लेकिन अब मैं इसे एकदम से क्लियर कर दूंगा। तो बेसिक मुद्दा यही है कि ये फैमिली किसी तरह की टाइम लूप में फंस चुकी है। जी हाँ, याद है विन पढ़ा था कि इस घर में एक परिवार खाने में जहर होने के कारण मारा गया था। वेल, वो इनकी ही फैमिली थी जिन्हें जहर विन ही दिया था। इनफैक्ट एपिसोड के दौरान हमें घर में कई घोस्ट्स दिखते हैं जो कि यही फैमिली मेंबर्स थे। जब भी आप इस एपिसोड को देखें तो कोने में छिपे हुए घोस्ट्स को मार्क करने की कोशिश जरूर कीजिएगा, और ये लोग इसी फैमिली मेंबर के घोस्ट्स हैं। वैसे कुछ घोस्ट्स काफी एविडेंट थे, लाइक वो नूडल खाने वाली घोस्ट जो कि शायद लिंडा होगी या फिर माँ, मुझे लगता है लिंडा। नाउ हर बार ये परिवार वॉयलेंट वे में एक दूसरे को मार डालते हैं क्योंकि इनके परिवार में प्रॉब्लम्स ही इतनी है, या फिर विन इन्हें जहर दे के मार देता है एंड देन खुद को भी मार लेता है बिकॉज वो अकेला नहीं होना चाहता, हमेशा फैमिली के साथ रहना चाहता है। इनकी घोस्ट ही इन्हें फील हो रही है, पजेस कर रही है, क्योंकि ये सब एक लूप में चल रहा है। इसलिए विन खुद को ही देख पाया जो कि पिछले लूप वाला विन होगा या फिर विन की आत्मा। इनफैक्ट हम नेक्स्ट लूप भी स्टार्ट होते देखते हैं जहां विन ट्रांस में है और घोस्ट रूम के अंदर से उसे देख रहे हैं। देखा जाए तो बस विन ही तलिस्मन से सील्ड कमरे से बाहर जाके मरा, बाकी सब तो कमरे में सील किए गए, लेकिन लूप फिर से स्टार्ट होगा जहां सील फटेगा and then again the violence will prevail. अब आप पूछ सकते हैं कि इस घर में ये लूप बना कैसे? वेल, ये बात तो क्लियर नहीं करी गई है, बट आई पर्सनली थिंक कि ये लूप फैमिली मेंबर्स के ही डिटैच्ड, डिरेंज्ड एंड वॉयलेंट होने की वजह से है। और लूप भी शायद तभी टूटेगा जब फैमिली के लोग एक दूसरे की खामियों को एक्सेप्ट करते हुए साथ में आगे बढ़ेंगे। मतलब पिता को पता है कि विन उनका बेटा नहीं है, लेकिन उन्हें प्यार विन को देना होगा और विन को भी अपने स्टेप फादर को एक्सेप्ट करना ही होगा। और ऐसे ही और जो भी प्रॉब्लम्स है इस फैमिली के अंदर सबको रिजॉल्व करना होगा, तभी ये वॉयलेंस खत्म होगा, वरना they will be stuck in this loop forever and ever and ever. वैसे विन हर बार चीजें खत्म करने के लिए या फिर अकेला ना रहने के लिए एंड डेड फैमिली को प्रिजर्व करने के लिए सील तो लगाता है, लेकिन वो खुद ही नेक्स्ट लूप में सील फटने का कारण भी बनता है। So we can kind of say कि ये एक एंडलेस लूप की तरह है, but being an optimist I would like to believe कि ये लूप तोड़ा जा सकता है, जिसके लिए पूरी फैमिली को एक दूसरे को एक्सेप्ट करना होगा।
अब यहाँ एक और ये थियरी है कि यहाँ लूप जैसा कुछ नहीं है, बल्कि हमें दिखाया गया है कि कैसी ये फैमिली ही खुद को खत्म करी होगी, जिसके दो पर्टिकुलर वर्जन हमें दिखाए गए, दो तरह की visions. But I don't believe in this one, मैं लूप वाली थियरी को मानता हूँ। अब पहले तीन एपिसोड्स में ये एकमात्र कंफ्यूजिंग एपिसोड था, लेकिन अगर हम ध्यान से चीजें देखते हैं तो सब कुछ क्लियर हो जाता है। वैसे इस एपिसोड के बारे में आपकी क्या ओपिनियन है आप कमेंट्स में जरूर बताइएगा, और अगर मैंने कोई डिटेल्स मिस की है तो वो भी आप जरूर दीजिएगा, एंड अगर कोई डाउट है वो भी आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों ये थी तीन एपिसोड्स की एक्सप्लेनेशन, और अगली वीडियो कल ही आ जाएगी जहां हम बाकी पांच एपिसोड्स पे बात करेंगे। तब तक आप सभी इस वीडियो पे 20 के लाइक्स पूरा कर दीजिएगा और वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो हमें सब्सक्राइब भी कीजिएगा, क्योंकि हम अपने चैनल पे ऐसी वीडियोस लाते रहते हैं। पीस।